Hello dear students, how are you? चलो भाई आज हम नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। लॉज ऑफ मोशन पढ़ रहे थे हम, तो कौन कौन सा टॉपिक हमने पढ़ा परसों से। नंबर वन मैंने आपको पढ़ाया बेटा जिस मोशन का नाम था कॉन्स्ट्रेन्ड मोशन। ठीक है बेटा, कौन सा मोशन था बेटा? Constrained motion. कॉन्स्ट्रेन्ड मोशन में भी आपको तीन टाइप्स ऑफ कॉन्स्ट्रेन दिखाई। एक कॉन्स्ट्रेन था बेटा, उसका नाम क्या था बेटा? शाबाश, उसका नाम था स्ट्रिंग कॉन्स्ट्रेन। दूसरा कॉन्स्ट्रेंट मैंने आपको दिखाया पुली ब्लॉक कॉन्स्ट्रेन, और तीसरा कॉन्स्ट्रेंट मैंने आपको दिखाया जिसका नाम है वेज कॉन्स्ट्रेंट। तीनों कॉन्स्ट्रेंट हमने पढ़े बेटा। आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक मोशन जिस मोशन का नाम है कनेक्टेड मोशन। क्या नाम है बेटा? Connected motion. So connected motion से पहले मैं आपको कुछ बेसिक सिखाऊंगा, कुछ बेसिक्स पता होनी चाहिए आपको। जब आपको वो समझ आएगा उसके बाद हम कनेक्टेड मोशन स्टार्ट करेंगे। ठीक है बेटा, चलो भाई आप समझिए बेटा। नंबर वन जो टॉपिक है आज का, आप लिखिए बेटा। नंबर वन टॉपिक जो है बेटा, आप लिखिए motion of body, motion of body on horizontal surface, on horizontal surface. Horizontal surface से बेटा, हॉरिजॉन्टल सरफेस पे हम एक बॉडी को मोशन देंगे, वो मोशन स्टडी करेंगे बेटा, उसमें डिफरेंट केसेस देंगे, देखेंगे, फिर उसके बाद में कनेक्टेड मोशन के टॉपिक पे आऊँगा। देखिए बेटा, ये मैंने एक हॉरिजॉन्टल सरफेस बनाई, यहाँ पे मैंने एक बॉडी बनाई बेटा, इस तरह से बॉडी बनाई हॉरिजॉन्टल सरफेस पे। इस बॉडी का मास जो मैंने रखा किसके बराबर रखा बेटा? एम के बराबर रखा। हाँ, रिकॉर्डिंग हो रही है भाई, बढ़िया हो रही है। क्या मास है बेटा इसका? इसका मास जो है वो एम के बराबर है। चलिए भाई, बड़ी अच्छी बात। तो केस नंबर वन में मैं इसको हॉरिजॉन्टल पुश अप्लाई करूंगा, हॉरिजॉन्टल फोर्स अप्लाई करूंगा बेटा, हॉरिजॉन्टल फोर्स। देखिए भाई, ये ब्लॉक है, इसको मैंने यहाँ से फोर्स किया, एफ फोर्स किया अप्लाई भाई। कॉमन सेंस है बेटा, Newton second law of motion पढ़ते हैं, जब मास कांस्टेंट होता है उस कांस्टेंट मास पे फोर्स एम लगता है तो बॉडी एक्सेलरेट होती है विद एक्सेलरेशन ए। ठीक है बेटा, ये जो फोर्स है एक्सटर्नल फोर्स एफ, ये किसके बराबर है बेटा? एम इंटू ए। ए होगा बेटा किसके बराबर? F divided by M.
बढ़िया, very easy question, very easy question. Horizontal force मैंने लगाया, इसमें कोई कश की बात नहीं है। अब देखिए भाई दूसरा पार्ट, यही हॉरिजॉन्टल फोर्स मैंने यहाँ से इसको F1 लगाया बेटा, ठीक। अपोजिट साइड से मैंने दूसरा फोर्स F2 लगाया, F1 यहाँ से मैंने लगाया, F2 वहाँ से लगाया। आप समझिए कि F1 जो है बेटा that is greater than F2। F1 का मैग्नीट्यूड let us suppose 10 newton है, इसका मैग्नीट्यूड 3 न्यूटन है। तो क्या हो जाएगा बेटा, ये बॉडी जो है स्टिल इट विल एक्सेलरेट, इस वाली डायरेक्शन में एक्सेलरेट हो जाएगी। क्यों? क्योंकि F1 जो फोर्स है ये ज़्यादा है, ज़्यादा फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है, तो body will accelerate with acceleration है। इस टाइम आप नहीं बोल सकते हो F1 is equal to M A, नहीं नहीं, इस टाइम हम बोल सकते हैं बेटा नेट फोर्स जो है वो मास इंटू एक्सेलरेशन के बराबर है। नेट फोर्स लग रहा है, एक फोर्स राइट साइड से, दूसरा फोर्स लेफ्ट साइड से। बोलिए बेटा ये वाला पॉजिटिव ये वाला नेगेटिव रखिए, नेट फोर्स किसके बराबर है, F1 minus F2, ये वाला फोर्स माइनस ये वाला फोर्स। क्यों? क्योंकि ये अपोजिट डायरेक्शन में है। किसके बराबर आएँगे बेटा, एम इंटू ए। बोलिए भाई ए किसके बराबर आएगा, F1 minus F2 divided by M, net force divided by total mass. आप इस, इस तरह से भी याद रख सकते हो। अगर एक्सेलरेशन कैलकुलेट करनी होती है बेटा, net force on system divided by total mass of system. System पे नेट फोर्स कितना है, F1 minus F2, system पे टोटल मास एम, डिवाइड कीजिए, आपको निकला। अगर इस तरह से बेटा होगा, अगर अब आप नजर रखिए, अगर अब F2 greater than F1 होगा, F2 का मैग्नीट्यूड ज़्यादा है, तो बॉडी किस वाली डायरेक्शन में एक्सेलरेट हो जाएगी बेटा? कॉमन सेंस लगाइए, F2 ज़्यादा है, body will accelerate in backward direction. चलिए भाई बोलिए अब कौन सा फोर्स ज़्यादा है, नेट एक्सेलरेशन किसके बराबर है बेटा, net force divided by total mass. बोलिए नेट फोर्स किसके बराबर है, F1 minus F2 या F2 minus F1। इस टाइम F2 फोर्स ज़्यादा है, नेट फोर्स आएगा F2 minus F1, F2 ज़्यादा है, इसमें F1 माइनस हो जाएगा डिवाइडेड बाई एम। इससे पहले वाले केस में क्या निकला बेटा आपको, वेरी गुड, इससे पहले वाले केस में जो निकला आपको निकला F1 minus F2, क्योंकि F1 ग्रेटर देन था। आप इस तरह से याद रख सकते हो, बड़ा force minus smaller force divided by total mass. ठीक है बेटा, हॉरिजॉन्टल फोर्स मैंने लगाया था बॉडी को। चलिए भाई अब मैं इंक्लाइंड फोर्स लगाऊँगा, पुल लगाऊँगा बेटा, पुल लगाएँगे बॉडी पे।
ये मास m है बेटा, यहाँ से मैंने फोर्स F लगाया। चलिए भाई, कॉमन सेंस, ये फोर्स जो F लगाया बेटा, ये मैंने लगाया at an angle of theta. आपने इस फोर्स को एट एन एंगल थीटा लगाया, ये बॉडी इस तरह से नहीं उड़ेगी बेटा, ये बॉडी जो है आगे चलेगी, इस तरह से चलेगी with acceleration equal to A. ठीक है बेटा, कौन फोर्स चला रहा है? क्या F चला रहा है इस बॉडी को? नहीं, F का एक component. Can we resolve F into two components? Yes definitely. यहाँ से आएगा बेटा F cos theta, यहाँ से आएगा F sin theta. हाँ, और कोई फोर्स है? यस, नीचे से mg है, इसको, इसको वापस नॉर्मल रिएक्शन ऊपर मिल रही है R, वेट एक्टिंग डाउनवर्ड्स, इसने ब्लॉक को, ब्लॉक ने इसको मारा, इसने वापस इसको नॉर्मल रिएक्शन लगाई, बेसिकली यहाँ होगी, मैंने यहाँ पे बनाई। चलिए भाई, आप मुझे बोलिए कौन सा फोर्स एक्सेलरेशन दे रहा है बॉडी को? क्या एफ दे रहा है कि F cos theta? F cos theta, net force on the body जो है बेटा किसके बराबर है? जो एक्सेलरेशन दे रहा है। ये बॉडी जो है इसका काम तो गया, इसने आपने दो कंपोनेंट्स दिए, F cos theta, F sine theta, खत्म इसका काम। अब बोलिए बेटा एफ साइन थीटा एक्सेलरेशन दे रहा है या F cos theta? F cos theta इसको आगे चला रहा है, तो आप बोल सकते हो बेटा एफ कॉस थीटा जो है बेटा ये है मास इनटू एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन किसके बराबर है? F cos theta divided by M. चलिए भाई हो गया काम। ऊपर ये और ये, ना ऊपर जा रहा है बॉडी, ना बॉडी नीचे आ रही है, अपवर्ड तो डाउनवर्ड के बराबर है। राइट वाला force F cos theta M A के बराबर है, लेकिन अपवर्ड और डाउनवर्ड इक्वल है। अगर अपवर्ड ज़्यादा होता बॉडी ऊपर जाती, अगर डाउनवर्ड ज़्यादा होता बॉडी नीचे आती, लेकिन बॉडी तो हॉरिजॉन्टल सरफेस पे मूव कर रही है। दिस मीन्स अपवर्ड और डाउनवर्ड इक्वल है। आप क्या बोल सकते हो? R plus F sine theta is equal to M G. बोलिए भाई नॉर्मल रिएक्शन किसके बराबर होगा? M G minus F sine theta. Normal reaction M G से कम होगी बेटा पुल के टाइम। ठीक है बेटा, चलो भाई थर्ड पार्ट, पुश करेंगे बॉडी को, पुश करेंगे बॉडी को। देखिए भाई ये ब्लॉक मैंने यहाँ पे बनाया बेटा, ब्लॉक का मास है एम, यहाँ से हमने इस तरह से पुश किया, पुश किया by force equal to F.
ये फोर्स ऑफ पुश जो है बेटा अप्लाई किया बॉडी पे at an angle of theta. क्या हम इस एफ को दो कंप, चलो आपने इस तरह से अप्लाई किया पुश, बॉडी नीचे नहीं गिरेगी, बॉडी आगे जाएगी क्योंकि नीचे इसको सपोर्ट है बेटा, सपोर्ट है, आगे चलेगी with acceleration equal to A. बोलिए भाई एफ के दो कंपोनेंट्स, यहाँ से आएगा एक एफ कॉस थीटा, दूसरा नीचे आएगा एफ साइन थीटा, क्योंकि फोर्स नीचे आ रहा है, एक यहाँ से कंपोनेंट दूसरा यहाँ से, ठीक। दूसरा और कोई फोर्स है, yes, M G acting downward, normal reaction acting upward. बोलिए भाई कौन सा फोर्स एक्सेलरेशन दे रहा है? इसका काम तो गया, इसने दो कंपोनेंट्स दिए। बोलिए भाई कौन सा फोर्स एक्सेलरेशन दे रहा है? एफ कॉस थीटा। इस तरह से, इस तरह से आप क्या बोलोगे बेटा, एफ कॉस थीटा जो है ये है मास इनटू एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन किसके बराबर? F cos theta divided by M. ये हो गया एक्सेलरेशन का काम। चलिए भाई अपवर्ड, ना बॉडी अपवर्ड जा रही है ना डाउनवर्ड आ रही है, अपवर्ड और डाउनवर्ड इक्वल। बोलिए भाई क्या आएगा? अपवर्ड फोर्स है आर, बस। एफ साइन थीटा डाउनवर्ड है, एम जी भी डाउनवर्ड है, F sine theta plus M G upward equal to downward. चलिए भाई इससे पहले आपको माइनस में निकला था, इस टाइम आपको प्लस में निकला। ठीक है बेटा, ये हो गए दो तीन पार्ट्स। ठीक है, यहाँ तक क्लियर? चलिए भाई मैं आपको एक क्वेश्चन दूंगा, आप जल्दी जल्दी कीजिए। चलो भाई ये मैंने एक बॉडी बनाई, ठीक है बेटा, इस बॉडी का मास लेट अस से फाइव के जी रखेंगे। यहाँ से मैंने फोर्स ऑफ टेन न्यूटन अप्लाई किया, लेट अस से, लेट अस से इसको हमने किया at an angle of thirty seven पे, ठीक। यहाँ से दूसरा फोर्स अप्लाई किया, लेट अस से, अ, सेवन न्यूटन रखिए, ये किया एट एन एंगल ऑफ फिफ्टी थ्री पे। चलिए भाई आपको एक्सेलरेशन निकालनी है और नॉर्मल रिएक्शन देखना किस, पहले एक्सेलरेशन निकालिए। चलिए भाई हमें पता ही नहीं है बॉडी राइट साइड से चल रही है कि राइट साइड से चल रही है या लेफ्ट साइड से। हम कोई पर्टिकुलर कोई भी डायरेक्शन लेंगे, अगर पॉजिटिव निकला दिस मीन्स हमने करेक्ट डायरेक्शन ली है, अगर माइनस निकला एक्सेलरेशन दिस मीन्स आपने डायरेक्शन उल्टी ली है, बस कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो भाई हमें पता नहीं बॉडी यहाँ जा रही है कि यहाँ जा रही है, आप बोलोगे यहाँ से दस है यहाँ से जाएगी, ज़रूरी नहीं, क्योंकि ये दस से एंगल भी है, इसको टेन का एक कंपोनेंट इसको यहाँ ले रहा है, सेवन का दूसरा कंपोनेंट यहाँ, तो we don't know whether body is moving towards right और टुवर्ड्स लेफ्ट। खुद ही एक एक्सेलरेशन रखिए, लेट अस से एक्सेलरेशन यहाँ से रखेंगे। अब खुद अगर एक्सेलरेशन प्लस निकला this means you are correct, अगर एक्सेलरेशन नेगेटिव निकला नेगेटिव दिस मीन्स ब्लॉक इज मूविंग बैकवर्ड बस। चलिए भाई ये टेन है, चलो भाई टेन को दो कंपोनेंट्स में लगा, ये आएगा टेन कॉस थर्टी सेवन, यहाँ से आएगा ऊपर टेन साइन थर्टी सेवन। चलो भाई यहाँ से सेवन है, फोर रखिए भाई या फाइव रखिए, फाइव रखिए भाई। चलो भाई यहाँ से आएगा फाइव कॉस फिफ्टी थ्री, यहाँ से आएगा फाइव साइन फिफ्टी थ्री, ठीक है बेटा। और ऊपर से नॉर्मल रिएक्शन आएगी, नीचे से एम जी आएगा। चलो फिलहाल आप रखो नॉर्मल रिएक्शन की बात खत्म करो। ये ब्लॉक है बेटा, यहाँ से फोर्स मिल रहा है ten cos thirty seven, ten cos thirty seven आपको पता है बेटा four by five, five to ज़ा हो गया एट। यहाँ से एट न्यूटन फोर्स मिल रहा है, टेन का कंपोनेंट, टेन का काम गया। चलो फाइव का काम भी गया, फाइव का एक कंपोनेंट यहाँ मिल रहा है, फाइव कॉस फिफ्टी थ्री हो गया three by five, five five cancel, ये हो गया थ्री न्यूटन बाई। ठीक, मास कितना है बेटा फाइव के जी। एक्सेलरेशन आपने खुद यहाँ रखी है, कोई बात नहीं है रखी। चलो भाई बोलिए भाई फॉर्मूला क्या है, net force equal to mass into acceleration. भाई बोलिए नेट फोर्स किसके बराबर है, eight minus three, eight plus opposite direction में minus three is equal to mass हो गया five into A, five equal to five A, A A गया, ए निकला आपको वन मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये भाई आपका एक्सेलरेशन मिला। अच्छा नॉर्मल रिएक्शन निकाल पाओगे? यस यस निकालेंगे भाई। बोलिए कैसे, अपवर्ड फोर्स को डाउनवर्ड से इक्वलाइज करना है। अपवर्ड क्या क्या है भाई, five sine thirty seven plus R, R भी ऊपर, plus ten sine thirty seven is equal to M G. लगाइए भाई आपको आर निकलेगा, ठीक है, यू कैन डू इट। चलो भाई ये मैंने एक दिखाया सिंपल वाला केस। ब्लॉक पे वो एक ही ब्लॉक था, एक ब्लॉक पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ फोर्सेस थे, हॉरिजॉन्टल फोर्स था, पुश था, पुल था, यू कैलकुलेटेड, ठीक है भाई। चलो भाई अब सेकंड स्टार्ट करेंगे बेटा, motion of blocks in contact, ConnectedMotion जिसका नाम है बेटा, ConnectedMotion, ConnectedMotion. एक मोशन आपने जो पढ़ा वो सिर्फ एक ब्लॉक का मोशन था, पहला वाला केस, उस पर मैंने डिफरेंट फोर्सेस दिखाए। अब हम दूसरा करेंगे start ConnectedMotion। ConnectedMotion में पहले ही पढ़ेंगे बेटा motion of blocks in contact. इसका ए पार्ट में दिखाऊंगा भाई two block system, two blocks in contact.
Two blocks in contact. देखिए भाई ये हॉरिजॉन्टल सरफेस है, जब मैं वर्टिकल लूँगा मैं उस टाइम केस चेंज करूँगा, उस टाइम वेट भी लेना पड़ेगा भाई। ये एक ब्लॉक है बेटा, इस ब्लॉक का मास है एम वन, ये दूसरा ब्लॉक है बेटा, इस ब्लॉक का मास है एम टू, ठीक। आपने इस वाले ब्लॉक पे फोर्स एफ अप्लाई किया, एफ कैपिटल एफ, तो ऑब्वियसली ये इसके साथ कंटेक्ट में है। दोनों जो है आपने इस वाले ब्लॉक को फोर्स लगाया, दोनों ब्लॉक चलेंगे, क्योंकि जब ये चलेगा ऑब्वियसली ये इसके साथ अटैच्ड है, ये भी चलेगा। आपको यह एक तो एक्सेलरेशन निकालनी है और M one and M two के बीच में जो कंटैक्ट फोर्स है बेटा वो निकालना है। कंटैक्ट इन दोनों के बीच में कंटैक्ट फोर्स, ये मैंने टाइप्स ऑफ फोर्स में आपको दिखाया है बेटा, जो ऐप हमारी है उस पर ये वीडियो है। ये इसको फोर्स मारेगा फोर्स एन, ये वापस इसको फोर्स एन मारेगा बेटा, क्योंकि दो ब्लॉक्स इन कंटैक्ट है, ये इसको लगाएगा रिएक्शन, ये इसको लगाएगा वापस रिएक्शन, ठीक बेटा। दो मेथड से मैं दिखाऊँगा, एक शॉर्ट होगा, एक कॉन्सेप्चुअल मेथड होगा, दोनों मेथड से करेंगे। चलो भाई, भाई फ्री बॉडी डायग्राम बनाएँगे दोनों। लेट अस सपोज आपने फोर्स लगाया, दोनों ब्लॉक्स चले, दोनों की एक्सेलरेशन सेम होगी ए, क्योंकि इन कंटैक्ट है, जो इस ब्लॉक की एक्सेलरेशन वही इस ब्लॉक की भी एक्सेलरेशन, इन कंटैक्ट है, कंटैक्ट कहीं पे ब्रेक नहीं हो रहा है। चलो भाई ब्लॉक नंबर वन की फ्री बॉडी डायग्राम, ये ब्लॉक नंबर वन मैंने बनाया बेटा, ब्लॉक नंबर वन। देखिए यहाँ से आपने फोर्स लगाया, फोर्स वापस इसको अपोजिट डायरेक्शन में इस तरह से नॉर्मल रिएक्शन यानी, ठीक। वहाँ से ब्लॉक का एम वन यहाँ से जा रहा है विद एक्सेलरेशन ए, ठीक है बेटा। चलो भाई बोलिए कौन सा फोर्स ज्यादा है, कौन सा फोर्स कम है। एफ ज्यादा है क्योंकि एक्सेलरेशन राइट साइड से, पता है आपको, net force equal to mass into acceleration, net force है बेटा F minus N is equal to M one A. हो गया एक, हो गया एक का, एक का काम हो गया भाई। चलो भाई दूसरा ब्लॉक हम लेंगे, ये हमने दूसरा ब्लॉक लिया, दूसरे ब्लॉक पे सिर्फ एक ही फोर्स है एन, ये वाला एन, बस ये वाला एन है बस। इस ब्लॉक का मास है एम टू, इसकी एक्सेलरेशन है। इस ब्लॉक को लगाएँगे हम net force equal to mass into acceleration. इस पे नेट फोर्स कितना है बेटा, सिर्फ एन है इस पे नेट फोर्स, ये एन है बेटा एम टू ए के बराबर। हो गई दो इक्वेशंस आपको, बस काम खत्म भाई। ये यहाँ पे सबस्टिट्यूट कीजिए भाई, क्या आएगा बेटा? एफ माइनस एन के बदले लगाओगे M two A is equal to M one A. चलो भाई ट्रांसफ़र कीजिए, एफ आएगा M one A plus M two A, ठीक, ए दोनों को कॉमन आएगा, F divided by M one plus M two is equal to A, क्योंकि दोनों को आपको ए कॉमन निकालना है फिर डिवाइड मिलना, ये आपको एक्सेलरेशन मिला भाई। चलो भाई एक्सेलरेशन ये हो गया एक्चुअल मेथड। और नॉर्मल रिएक्शन भी निकालनी थी, दोनों कंटैक्ट फोर्स जो दो ब्लॉक्स के बीच में था वो किसके बराबर था, एन। आप एन इस वाली ए को सब्स्टिट्यूट करो, ये आपको एन मिलेगा, यहाँ पे ए सब्स्टिट्यूट करो एन मिलेगा, दोनों तरह से आंसर सेम आना चाहिए। वैसे यह ये ज़्यादा इजी रहेगा, इसको माइनस करना है पहले फिर ट्रांसफ़र करना है। आप लगाओ भाई एन किसके बराबर है, एम टू, ए के बदले क्या सब्स्टिट्यूट करोगे अब बेटा, F divided by M one plus M two, हो गया भाई ख़त्म, ये आपको एन निकला। This was the general concept. पहले आपने इसको लगाया इक्वेशन, उसके बाद इसको इक्वेशन, दो इक्वेशंस को आपने सॉल्व किया, ठीक। This was the actual method. आपको एक्सेलरेशन भी मिला भाई, नॉर्मल रिएक्शन भी मिला, ठीक। अब दूसरा शॉर्टकट मेथड है एक्सेलरेशन निकालने के लिए। मैंने आपको बोला आप लगाओ भाई नेट फोर्स पूरे सिस्टम पे, हाँ, net force is equal to total mass into acceleration. आप पूरा सिस्टम लीजिए भाई, पूरा सिस्टम आपने लिया, बस उस टाइम मुझे ये इंटरनल फोर्सेस नहीं लेने हैं, आपने सारा सिस्टम लिया, इस तरह लिया आपने सारा सिस्टम, सारे सिस्टम का मास क्या है भाई, M one plus M two. सारे सिस्टम पे एक्सटर्नल फोर्स सिर्फ एफ है, ये इंटरनल फोर्स है, ये मुझे नहीं लेना है, सिर्फ ये फॉर्मूला लगाई, ये शॉर्टकट फॉर्मूला की time. What is net force भाई, नेट फोर्स है F. What is total mass, M one plus M two whole multiplied by A. भाई बोलिए ए किसके बराबर आया, F divided by M one plus M two. भाई देखिए आंसर सेम आ रहा है। चलो ए निकला, अब प्रॉब्लम नहीं है, अब अलग से इसको फ्री बॉडी डायग्राम बनाओ, आपको एन निकलेगा। दूसरा ब्लॉक इस तरह से है भाई, इसका नॉर्मल रिएक्शन एन है, मास एम टू था, एक्सेलरेशन ही, आप लगाओ N is equal to M two A, A का वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, आपको एन मिलेगा। अब प्रॉब्लम नहीं है भाई, ठीक है। फोर्स तो आपने लगाया था एम वन पे, मैं आपको क्वेश्चन दूंगा भाई, सेम क्वेश्चन है भाई, सेम क्वेश्चन, लेकिन ये जो फोर्स एफ है भाई ये मैं लगाऊंगा इस वाले ब्लॉक पे, ये भाई ये क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है भाई, एम वन एम टू, इस तरह से ब्लॉक एम टू को अब फोर्स एफ लगाना है, आपको एक्सेलरेशन निकालनी है और आपको normal reaction between the two blocks निकालना है। चलो भाई लगाओ, ट्राई मारो, खुद खुद ट्राई मारो भाई।
दोनों के बीच में नॉर्मल रिएक्शन इस तरह से होगा, इसको यहाँ से होगा, इसको यहाँ से होगा, ठीक। पहले कॉन्सेप्ट उसके बाद शॉर्टकट मेथड। हाँ, मेथड नंबर वन भाई। चलो चलेगा कहाँ से, राइट साइड से कि लेफ्ट साइड से? यहाँ से फोर्स आ रहा है, यहाँ से चलेगा भाई। चलो भाई एफ, ये यहाँ से एन है, यहाँ से एफ आया, यहाँ से एन है, और बैक साइड से एक्सेलरेशन ये मास एम टू। चलो भाई लगा फॉर्मूला। क्या आप बोल सकते हो एन माइनस एफ या F minus N? Back side से चल रहा है, एफ ज़्यादा है, आप लगाओगे भाई F minus N is equal to M two A, F minus N is equal to M two A, क्योंकि ये ज़्यादा फोर्स, एक्सेलरेशन बैकवर्ड डायरेक्शन में मिल रही है। चलो भाई हो गया एक, ये एक इक्वेशन है भाई, हो गई एक इक्वेशन। चलो भाई ये दूसरा ब्लॉक है, इस तरह से दूसरा ब्लॉक, इसको यहाँ से नॉर्मल रिएक्शन एन मिल रही है, मास एम वन है, एक्सेलरेशन है। चलो भाई आप क्या बोलो, N is equal to M one A, ठीक। ये आप यहाँ पे सबस्टिट्यूट कीजिए भाई, बोलिए क्या आएगा, एफ माइनस एन के बदले M one A is equal to M two A. Transfer F आएगा आपको M one plus M two whole multiplied by A, ये नीचे ए आएगा आपको F divide by M one plus M two. मिला आपको एक्सेलरेशन। चलो भाई जब एक्सेलरेशन मिला नॉर्मल रिएक्शन भी मिलेगा। बोलो भाई नॉर्मल रिएक्शन एन किसके बराबर है, एम वन। बोलो भाई ए किसके बराबर है, F divided by M one plus M two. खत्म। दूसरा हो गया जल्दी जल्दी, दो इक्वेशन सॉल्व करने के बगैर एक्सेलरेशन निकालना। चलो भाई क्या बोला आपने, शाबाश, नेट फोर्स जो होता है टोटल मास इनटू एक्सेलरेशन। चलो भाई सारा सिस्टम ले लो इस तरह से, सारा सिस्टम, सारे सिस्टम का mass M one plus M two, यहाँ से फोर्स एफ लगा, बैक साइड से एक्सेलरेशन ए मिली। चलो भाई आप बोलोगे नेट फोर्स है एफ, उस टाइम ये फोर्स नहीं लेने, टोटल फोर्स लेना है सिस्टम पे, total mass M one plus M two into A, A किसके बराबर आया, F divided by M one plus M two, ये आपका आंसर। चलो ए मिला, अब इंडिविजुअली बनाओ। चलो भाई ये छोटा वाला ब्लॉक ले लो, इसको इस तरह से नॉर्मल रिएक्शन एन है, acceleration A, mass M one है, आप लगाओगे N is equal to M one A. पहले सारे सिस्टम को लगाना है, एक्सेलरेशन निकली, फिर अलग अलग बॉडीज को। यहाँ तक क्लियर भाई? टू ब्लॉक्स इन कंटेक्ट, हाँ ConnectedMotion पढ़ रहे हो बेटा। इसका दूसरा part, three blocks in contact, three blocks in contact.
चलो भाई वेरी इजी। इस ब्लॉक का मास m1, इस ब्लॉक का मास m2, इस ब्लॉक का मास m3। आपने यहाँ से फोर्स F अप्लाई किया, ऑब्वियसली सिस्टम विल मूव। आपको एक तो एक्सेलरेशन निकालनी है, ये मूव करेगा, ये भी उसी एक्सेलरेशन से, ये भी उसी एक्सेलरेशन से, तीनों की एक्सेलरेशन सेम है। और नॉर्मल रिएक्शन जो है बेटा, इस टाइम दो नॉर्मल रिएक्शंस होगी, एक होगी m1 एंड m2 के बीच, दूसरी होगी m2 एंड m3 के बीच, इन दोनों के बीच, इन दोनों के बीच। चलो भाई, इन दोनों के बीच नॉर्मल रिएक्शन N1, नॉर्मल रिएक्शन N1, इन दोनों के बीच नॉर्मल रिएक्शन N2, नॉर्मल रिएक्शन N2। ठीक है बेटा, चलो भाई पहले अलग अलग से वो वाला मेथड, फिर ये शॉर्टकट मेथड आप यूज़ करो। चलो भाई लगाओ पहले इसको, यहाँ से फोर्स F मिला भाई, यहाँ से नॉर्मल रिएक्शन N1 है, मास m1, एक्सेलरेशन a, ठीक। F सारा सिस्टम राइट साइड से मूव करेगा। चलो भाई क्या फॉर्मूला लगाओगे बेटा, F minus N one is equal to M one A, F minus M one, क्योंकि राइट साइड से जा रहा है, हो गई एक इक्वेशन तैयार आपको। चलो भाई वेरी गुड, ये मास एम टू है बेटा, ये एन वन इसको यहाँ से मिल रहा है, अब उस डायरेक्शन में एन टू मिल रहा है, एक्सेलरेशन ए, जरा क्या आएगा बेटा, N one minus M two is equal to M two A. N one यहाँ से, एन टू यहाँ से, N one N two mass matrix. चलो भाई तीसरा ब्लॉक ले लो, तीसरे ब्लॉक को सिर्फ एक ही फोर्स है बेटा, एन टू, मास है एम थ्री, एक्सेलरेशन है ए, क्या आएगा बेटा, N two is equal to M three A, N two चल रहा है M three A. Very easy question, करो भाई इसको यहाँ पे सबस्टिट्यूट। देखिए भाई इक्वेशन नंबर टू क्या बन जाएगी आपको, N one minus M three A is equal to M two A. ठीक है बेटा, बोलिए भाई एन वन किसके बराबर आया, M two plus M three whole multiplied by आया एन वन आपको। चलो एन वन आया, ये एन वन यहाँ पे सबस्टिट्यूट कीजिए, आपको आएगा F is equal to M one A plus N one, M one A plus N one. Boy F आएगा M one A, N one के बदले क्या लगाओगे बेटा, M two plus M three into A. F is equal to A common, M one plus M two plus M three, ये आएगा, ए आएगा आपको F divided by M one plus M two plus M three. चलो भाई ये आपका एक्सेलरेशन निकला। जब एक्सेलरेशन निकला हमें एन वन भी मिलेगा एन टू भी मिलेगा। कैसे? एन वन ये है M two plus M three, A के बदले ये सब्स्टिट्यूट करना है, एन टू ए के बदले वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है, एन वन भी मिला एन टू भी मिला, लेकिन इसको टाइम लगा सॉल्व करने में। दूसरा मैंने जो आपको बोला था जल्दी जल्दी सॉल्व हो जाएगा भाई। बोलिए ये पूरा सिस्टम है बेटा, पूरे सिस्टम का mass M one plus M two plus M three, पूरे सिस्टम पे कितना फोर्स लग रहा है बेटा, एफ। पूरा सिस्टम एक्सेलरेशन ए से एक्सेलरेट हो रहा है। बोलिए भाई क्या लगाओगे आप, एफ लगाओगे आप, total net force equal to M one plus M two plus M three whole multiplied by A. नीचे उतारो भाई, ए किसके बराबर आया, F divided by M one plus M two plus M three by, निकला जल्दी आंसर। जब ए निकला फिर इंडिविजुअली इस बॉडी को यहाँ पे ए डालो आपको एन वन मिलेगा, ए डालो एन टू, ए डालो एन टू मिलेगा। ठीक है भाई, ये ज़्यादा बेटर रहता है। दूसरा क्वेश्चन मैं आपको दूँगा, वो आप घर में खुद करोगे भाई। सेम क्वेश्चन है भाई, सेम क्वेश्चन, सिर्फ आपको क्या करना है भाई, M one M two M three बराबर इसी तरह से है, आपको फोर्स यहाँ से लगाना है इस वाले ब्लॉक पे। आप देखना एक्सेलरेशन जो है वो सेम आएगी, एक्सेलरेशन आएगी भाई F divided by M one plus M two plus M three, लेकिन N one and N two का वैल्यू इस टाइम डिफरेंट होगा। इससे पहले वाले क्वेश्चन में डिफरेंट था, इस वाले क्वेश्चन में डिफरेंट होगा। ट्राई मारो भाई। चलो भाई यहाँ मैं दूँगा आपको क्वेश्चन एक। ये एक ब्लॉक है जिसका मास है थ्री के जी, दूसरा ब्लॉक है जिसका मास है टू के जी। यहाँ से मैंने फोर्स लगाया हंड्रेड न्यूटन, अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाया ट्वेंटी फाइव न्यूटन। आपको एक तो एक्सेलरेशन निकालनी है और फोर्स निकालना है बिटवीन टू ब्लॉक्स।
दो ब्लॉक्स के दरमियान क्या फोर्स है? यस, इन दोनों के दरमियान नॉर्मल रिएक्शन होती है भाई। जल्दी जल्दी लगा भाई, अलग अलग से सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। बोलिए भाई, ये पूरा सिस्टम है, सिस्टम बनाया मैंने, टोटल मास है फाइव के जी, थ्री प्लस टू तो फाइव हो गया। राइट साइड से फोर्स मिला कितना? हंड्रेड न्यूटन। लेफ्ट साइड से फोर्स मिला कितना? ट्वेंटी फाइव न्यूटन। चलो भाई, लेट अस सपोज एक्सेलरेट यहाँ से हो रहा है, वैसे हो जाएगा, हंड्रेड ज़्यादा फोर्स है भाई। बोलिए क्या, net force equal to total mass into acceleration. बोलिए भाई नेट फोर्स किसके बराबर है सिस्टम पे? मुझे ये नहीं लेना ये वाला फोर्स सिस्टम पे, hundred minus twenty five, total mass है five into A, seventy five is equal to five into A. चलो ए निकला भाई फिफ्टीन, ए निकला फिफ्टीन। अब नॉर्मल रिएक्शन खुद निकलेगा। चलो भाई, चाहे इस वाले ब्लॉक पे आप बनाओ या इस वाले ब्लॉक पे, दोनों केसेस में नॉर्मल रिएक्शन जो एन है बेटा सेम आएगा। हाँ, इजी तो इस वाले ब्लॉक से होगा। दूसरा वाला ब्लॉक है भाई टू के जी ब्लॉक, यहाँ से इसको नॉर्मल रिएक्शन है, ये एक्सेलरेशन है। बोलिए भाई क्या फॉर्मूला लगाओगे? N is equal to two into A, normal reaction two into A, force mass acceleration two, A किसके बराबर फिफ्टीन, नॉर्मल रिएक्शन है भाई थर्टी न्यूटन। अगर आप पहले वाले ब्लॉक को फोर्स बनाते भाई, ये थ्री के जी है भाई, यहाँ से आया हंड्रेड न्यूटन, यहाँ से आपको एन बनाना था, ये एक्सेलरेशन है। आप क्या फॉर्मूला लगाते हैं भाई? आप लगाते हैं hundred minus N is equal to three into A, hundred minus N, hundred minus N आपको निकला थ्री, ए के बदले फिफ्टीन, फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव यहाँ ट्रांसफर कीजिए, आपको खुद आंसर मिलता। ठीक है, ओ ठीक, आंसर सेम निकलना चाहिए भाई, कहीं तो एरर है, कहीं एरर तो नहीं भाई, नहीं error, there is an error, आप नजर रखिए। जब मैंने दूसरा ब्लॉक बनाया, ये वाला मेथड ठीक है भाई, आपको निकलता है hundred minus forty five is equal to N, ठीक है भाई, हंड्रेड माइनस फोर्टी फाइव वो हो गया fifty five is equal to N, लेकिन यहाँ तो थर्टी निकला, यहाँ हमने कैलकुलेशन में थोड़ा एरर किया। ये जो टू के जी ब्लॉक बनाया इसको एन बनाया, लेकिन ट्वेंटी फाइव बीस का था, ओ ये भूल गया था भाई, ये मैं करेक्ट करूँगा।
आपको निकलता n minus twenty five equal to two into A. ये ट्वेंटी फाइव भूल गया था भाई, टू के जी पे ये एन था और ट्वेंटी फाइव। चलो n minus twenty five is equal to two into two, two into A, how much is A? Fifteen. चलो भाई n minus twenty five is equal to thirty, n आएगा फिफ्टी फाइव न्यूटन। देखिए भाई आंसर बराबर सेम निकला कि नहीं। तो ये फोर्स हमें भूल गया था, वो मैंने वापस लगाया। चलिए आप नोट डाउन कीजिए, नोट डाउन कीजिए। देखिए भाई क्वेश्चन क्या है, ये सिक्स के जी ब्लॉक है, ये फोर के जी ब्लॉक है। मैंने फाइव न्यूटन फोर्स अप्लाई करना है, five newton on six K G block. Five newton force मैंने अप्लाई किया पहले किस सिक्स के जी पे, मुझे फाइंड करना है find force on four K G block. Four K G block पे कितना फोर्स होगा, ये एक पार्ट है इसका। फिर दूसरे पार्ट में यही फाइव न्यूटन अप्लाई करना है फोर के जी ब्लॉक पे, यहां से मुझे फाइंड करना है भाई फोर्स ऑन सिक्स के जी। चलो पहले पहला वाला पार्ट करेंगे भाई। पहला वाला पार्ट देखिए, ये सिक्स के जी है, ये फोर के जी है, ये फाइव न्यूटन है। फाइव न्यूटन आपने अप्लाई करना है सिक्स के जी ब्लॉक पे। हमें फाइंड करना है फोर्स ऑन फोर के जी। क्या फोर के जी पे फोर्स होगा? यस डेफिनेटली फोर्स होगा। कौन सा वाला फोर्स होगा? नॉर्मल रिएक्शन वाला फोर्स। ये इस तरह से इसको नॉर्मल रिएक्शन एन लगाएगा, ये वापस नॉर्मल रिएक्शन एन लगाएगा। चलिए भाई सारा सिस्टम लीजिए, वैसे इजी होता है भाई, सारा सिस्टम है, सारे सिस्टम पे फोर्स फाइव न्यूटन बाहर से एक्ट हो रहा है, अंदर वाला फोर्स नहीं लेना है। टोटल मास है टेन के जी, six plus four ten K G. Right side से acceleration is a, right side से acceleration is a. Net force equal to mass into acceleration. How much is net force? Five. How much is mass? Ten. How much is acceleration? A. A is equal to five by ten which is equal to one by two metre per second square. ये क्या निकला हमें भाई? ये हमें एक्सेलरेशन मिला। हमें फाइंड करना है फोर्स ऑन फोर के जी ब्लॉक। अब फोर के जी ब्लॉक आप लीजिए, ये फोर के जी ब्लॉक है, इसमें normal reaction N, acceleration A. अब बोलिए भाई एन जो है फोर इंटू ए के बराबर, N four into A. N आएगा भाई फोर इंटू ए है वन बाई टू, आपको टू न्यूटन मिला।
So what is force on 4 kg भाई? पार्ट नंबर 1 का जो आंसर है भाई, क्या है आंसर? 2 न्यूटन। ठीक, अब दूसरा वाला पार्ट सॉल्व करेंगे। सेम क्वेश्चन है, सिक्स के जी, फोर के जी, यहाँ से आपने सेम फोर्स 5 न्यूटन अप्लाई करना है। आपको अब फोर्स फाइंड करना है किस वाले ब्लॉक पे, सिक्स के जी ब्लॉक। बोलिए सारा सिस्टम, सारे सिस्टम का mass 10, net force equal to mass into acceleration. Total force 5 है लेकिन लेफ्ट साइड से एक्सेलरेट होगा। टोटल मास ऑन सिस्टम कितना है, 10 इंटू ए, ए आएगा one by two metre per second square, लेकिन लेफ्ट साइड से। चलो भाई आप इंडिविजुअल डायग्राम्स बनाओ आप। ये इसको धक्का मारेगा एन, ये इसको वापस मारेगा एन। चलो भाई एन निकालना है, चाहे पहला वाला ब्लॉक ले लो दूसरा वाला ब्लॉक, आंसर सेम निकलना चाहिए। चलो भाई दूसरा वाला ब्लॉक लीजिए, ये मैंने सिक्स के जी ब्लॉक लिया, इसको यहाँ से नॉर्मल रिएक्शन एन है और ये एक्सेलरेशन है। बोलिए भाई एन किसके बराबर है, ये सिक्स इंटू ए है, ये नॉर्मल रिएक्शन एन है, ये six into one by two three newton. देखा भैया आंसर चेंज हो गया क्योंकि आपने फोर्स राइट साइड से इंक्रीज अप्लाई किया। You have applied force of 5 Newton. You have applied a force of 5 Newton left side से आपने अप्लाई किया। इस, इससे पहला वाला पार्ट जो था आपने राइट साइड से अप्लाई किया, वही क्या कोरवो तुम लेफ्ट साइड अप्लाई। यह तूत बोड़ मसल कह, लेफ्ट साइड कोरवो तुम अप्लाई। यह तगना, you can do it. 3 Newton is the answer. ठीक भाई, चलो भाई दूसरा क्वेश्चन मैं दूंगा आपको। ये ब्लॉक है भाई, इसका मास टू एम, ये ब्लॉक इसका मास एम, आपको फोर्स एफ अप्लाई करना है भाई। पहले टू एम पे सेम फोर्स एफ, फिर दूसरे पार्ट में अप्लाई करना है एम पे। दोनों केसेस में आपने ये जो नॉर्मल रिएक्शन है बिटवीन द टू ब्लॉक्स उसका रेशियो निकालना है। पहले इस पे अप्लाई करना है फोर्स, नॉर्मल रिएक्शन कुछ होगा, फिर वहां से अप्लाई करना है, नॉर्मल रिएक्शन कुछ और होगी, तो उनका आपने नॉर्मल रिएक्शन ढूंढना है। चलो भाई Two M M force F. चलो भाई बोलिए total mass of the system कितना है, थ्री एम। बोलिए भाई एफ आएगा थ्री एम इंटू ए, ए किसके बराबर आया, ए आया एफ बाई थ्री एम। लेकिन मुझे एक्सेलरेशन नहीं निकालनी है, ये एन है, ये एन है, एक्सेलरेशन ए है। चलो भाई छोटा वाला मास एम लीजिए आप, ये छोटा वाला मास एम है, एक्सेलरेशन ए, एक्सेलरेशन ए, इसको नॉर्मल रिएक्शन यहाँ से एम नॉर्मल रिएक्शन। बोलिए भाई ये नॉर्मल एन वन रखिए आप, इसका नाम केस नंबर टू में एन टू रखेंगे। एन वन जो है बेटा एम इंटू ए आएगा, N one M into A, A किसके बराबर है F by three M, M M गया, एन वन आपको मिला एफ बाई थ्री के बराबर। सिंपल। अब दूसरा वाला पार्ट है, यही फोर्स आपने इस वाली डायरेक्शन में अप्लाई करना है। बोलिए भाई एफ जो है वो आएगा थ्री एम इंटू ए, क्योंकि फोर्स टोटल मास। एक्सेलरेशन फिर से आएगा एफ बाई थ्री एम, मिला आपको एक्सेलरेशन। इस time normal reaction N, N two है, नॉर्मल रिएक्शन एन टू। ये ब्लॉक है भाई, इसकी नॉर्मल रिएक्शन एन टू है, इसका मास टू एम है, एक्सेलरेशन ए। बोलिए भाई एन टू जो आएगा, एन टू चला रहा है two M into A, N two आएगा भाई टू एम, ए किसके बराबर है F by three M, M M गया, ये आएगा two F by three. N one भी निकला, एन टू भी निकला, रेशियो आप बोलिए भाई किसके बराबर आएगा, N one by N two, F by three, N two two F by three, F F गया, थ्री थ्री गया, N one by N two किसके बराबर आया one by two, that's your answer. ठीक है भाई, चलो भाई इतना काफ़ी है आज के लिए। आज मैंने आपको दिखाया motion of blocks in contact. Next topic जो होगा उसमें मैं दिखाऊंगा blocks connected by means of string, string की वजह से ब्लॉक्स कनेक्ट होंगे तो उस टाइम क्या होगा। आ, लास्ट में ये वाला पार्ट आप घर में खुद मारना इसको नज़र। अगर इस तरह से क्वेश्चन होगा भाई, ये एक ब्लॉक है भाई थ्री के जी रखिए, ये दूसरा ब्लॉक है फोर के जी रखिए, इस ब्लॉक को आपने टेन न्यूटन फोर्स अप्लाई किया थर्टी सेवन डिग्री, दूसरे ब्लॉक को आपने फोर न्यूटन अप्लाई किया फिफ्टी थ्री डिग्री पे। ठीक है भाई, एक तो एक्सेलरेशन निकालो और नॉर्मल रिएक्शन रिजॉल्व, हाँ रिजॉल्व रिजॉल्व, फिर उसके बाद चलो भैया आप खुद ट्राई मारना। नेक्स्ट क्लास में आपको दिखाऊंगा motion of blocks connected by means of string, string की वजह से कनेक्ट होंगे भाई, उस वो हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। So that is all for today.